Hello dear students, my name is Shagun Bhardwaj, your current affairs mentor. स्वागत करता हूं मैं आपका हमारे YouTube channel AFTER SCHOOL ACADEMY। So dear students, जैसा कि पहले वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं कि हम लोग इस चैनल पर CUET, CLAT या उनसे रिलेटेड IPMAT, जिन सब्जेक्ट में भी करंट अफेयर्स आ रहा है, करंट अफेयर्स का जरा सा भी कंट्रीब्यूशन है, उस पर ध्यान देंगे। सिर्फ करंट अफेयर्स ही नहीं, आपके और भी सब्जेक्ट्स उसमें आएंगे। फॉर एग्जांपल मैथमेटिक्स, जिसे हम क्वांट कहते हैं, reasoning, English, law etcetera. Fine. तो because I think कि मैं करंट अफेयर्स थोड़ी बहुत अच्छी पढ़ा लेता हूँ, तो मेरा फोकस उस पर ज़्यादा रहेगा। और सबसे बड़ी चीज़ है कि हम इसको टॉपिक वाइज कवर अप करेंगे, क्योंकि जब हम लोग किसी भी एग्जाम में जाते हैं स्टूडेंट्स, तो आप लोग देखेंगे कि बहुत ज़्यादा सेगमेंटेशन है करंट अफेयर्स में। आप अगर मेरा पहला वाला वीडियो देखोगे तो मैंने उसमें काफी कुछ एक्सप्लेन किया है कि किन किन पार्ट से करंट अफेयर्स आता है। तो आज जो टॉपिक मैं आपका लेकर के आया हूं, that is council of minister, prime minister and council of ministers. ठीक है, तो प्यारे बच्चों, क्या होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का काम? जैसा कि हमें पता है कि अगर मैं सिविक्स की बात करूं तो तीन ऑर्गन्स हमारी कंट्री को चलाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है डेमोक्रेटिक सिस्टम में, फेडरल स्ट्रक्चर में, जिन्हें हम कहते हैं लेजिस्लेटिव, जिन्हें हम कहते हैं एग्जीक्यूटिव्स, और थर्ड वन होता है आपका जुडिशरी, राइट। तो today we are talking about executive level, जहां पर सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे prime minister, right. As you can see that मैंने यहां पर एक इमेज दी है, PRIME MINISTER नो डाउट सभी लोग जानते हैं, श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे PRIME MINISTER हैं। लेकिन कैसे काम करते हैं? Because हमें पता है कि किसी भी वर्क को अकम्प्लिश करने के लिए हमें एक टीम की जरूरत है, राइट। कई बार स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं, सर ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का मतलब क्या है? तो मैं आपको एक चीज बता दूं बच्चों कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है कैबिनेट, ठीक है। कैबिनेट मिनिस्टर सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पावरफुल मिनिस्टर होते हैं एक PRIME MINISTER के अंडर में जो वर्क करते हैं, ठीक है। उसके अलावा दूसरी कैटेगरी के मिनिस्टर होते हैं minister of states, and third होते हैं मिनिस्टर ऑफ इंडिपेंडेंट चार्जेस। लेकिन इन तीनों कैटेगरीज में सबसे बड़ी कैटेगरी है कैबिनेट मिनिस्टर। ओके, नोट कर लीजिए। एक और इंपॉर्टेंट बात, क्योंकि फिर मैं भूल जाऊंगा तो मैं आप लोगों को बता देता हूं स्टूडेंट्स, जब भी आप करंट अफेयर जैसा सब्जेक्ट, ठीक है, तैयार करने बैठ रहे हैं, तो आपको दो चीजों पर बहुत ज्यादा ध्यान देना है। पहली चीज कि एक तो आपकी लिसनिंग एबिलिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपको सुनना ज्यादा है जिससे आप ज्यादा से ज्यादा ग्रास्प कर पाए, और दूसरा आपका राइटिंग। तो इसलिए एज अ टीचर मैं आपको हमेशा एक चीज गाइड करूंगा स्टूडेंट्स कि अपने साथ एक कॉपी और एक पेन जरूर लेकर के बैठें। ऑल्दो यहां पर आप मेरा वीडियो कभी भी देख सकते हैं, राइट, चैनल पर जाकर के आप कभी भी इन चीजों को नोट कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं ये बहुत ट्रेडिशनल मेथड बता रहा हूं, क्योंकि हमेशा से जितना ज्यादा आप लिखोगे आपकी प्रैक्टिस किसी भी चीज को पक्का से याद करने में उतनी अच्छी होगी, ठीक है। तो एक छोटा सा गुरु मंत्रा दे रहा हूं, इसको ध्यान रख लीजिएगा। और वैसे भी आ, मेरी एक टैगलाइन है करंट अफेयर्स को लेके, that current affair makes you aware, right. याद रखिएगा, current affair makes you aware. क्या चल रहा है आपका सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, ये सब चीजें आप करंट अफेयर से जो है वो सीख सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बच्चों यहाँ पर अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे। तो prime minister and council of minister, council of minister को जैसे मैंने आपसे कहा कि हम जो हैं वो COUNCIL OF MINISTER को हम कैबिनेट भी कहते हैं, तो आप हमेशा याद रखेंगे that is called cabinet also, ठीक है। Just note it down, cabinet minister और COUNCIL OF MINISTER एक ही बात होती है, इस चीज को आप हमेशा ध्यान रखेंगे, ठीक है। दूसरी चीज पर आते हैं बेटा कि ये जो प्रोविजन है कि भाई एक PRIME MINISTER को अपने अंडर में कैबिनेट रखनी है, ठीक है। जनरली जो टोटल स्ट्रेंथ होती है आपका लोकसभा की, है ना, उसका एक डेफिनेट परसेंटेज होता है। एक दिन मैं ये टॉपिक भी कवर करूंगा कि कैसे लोकसभा राज्यसभा वर्क करते हैं, कितने मेंबर्स होने चाहिए, ठीक है। तो एक PRIME MINISTER अपने अंडर में ये उनकी विल पर है कि वो कितने कैबिनेट मिनिस्टर रखना चाहते हैं, राइट। तो आर्टिकल 74 उनको ये अलाउ करता है। स्टैटिक जीके का एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन बनता है बच्चों, यहाँ पे कई एग्जाम्स में पूछा गया है कि भाई which article allows या परमिट्स या gives the right to the prime minister so that he can choose his cabinet. तो आर्टिकल 74 is there, याद रखिएगा, नोट कर लीजिए, जैसे मैं कह रहा हूं कॉपी और पेन आपके पास होना चाहिए, प्लीज नोट कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद भी कोई दिक्कत है आप कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन वहां पर पुट कर सकते हैं <clears throat> and you will be given answer very shortly, fine. चलिए, तो आर्टिकल 74 कैबिनेट और हमारे PRIME MINISTER श्री नरेंद्र मोदी जी, यहां से हम स्टार्ट कर ही रहे हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं बच्चों। यस, पांच का दम, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, पांच का दम। ये स्लाइड मैंने बनाई है क्योंकि कुछ कैबिनेट मिनिस्टर आज मैं आपको इस क्लास में पार्ट वन में बताने जा रहा हूं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट होंगे आपके पांच का दम। ये पांच का दम मैंने क्यों बताया, पांच पावरफुल पर्सन, ठीक है, जिनके ऐसा नहीं है कि और लोग इंपॉर्टेंट नहीं है, कैबिनेट में सारे पोर्टफोलियोज बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन इन पांच को हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं और इन पांचों के नाम आपको हमेशा टिप्स पर होने चाहिए, हमेशा अच्छे से याद होने चाहिए। तो let's see प्यारे बच्चों कि कौन-कौन से ये पांच लोग हमारे पास हैं। Yes, the first, very first is home minister, okay, गृह मंत्री, गृह मंत्रालय किनके पास है? तो चलिए सोचिए जल्दी से किसके दिमाग में क्या क्या आ रहा है। मैं आपको नाम बताता हूं कि अभी हमारे जो होम मिनिस्टर हैं वो हैं श्री अमित शाह जी।
श्री अमित शाह जी, ठीक है, बहुत न्यूज में रहते हैं और PRIME MINISTER के बाद सबसे इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो जो माना जाता है हमारे यहाँ पर वो होम मिनिस्टर का। वैसे अपने आप में सारे ही इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो हैं, वी कैन नॉट कंपेयर कि कौन ज्यादा इंपॉर्टेंट है कौन कम इंपॉर्टेंट है, अपनी जगह सब लोग उतने इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन ये पांच का दम मैंने इसलिए बनाया है जिससे मेरे स्टूडेंट्स इन पांचों को तो कभी भी ना भूलें, हमेशा याद रहे, ठीक है। और जब भी कभी चेंज हो रहे हैं, क्योंकि देखिए हम करंट अफेयर पढ़ रहे हैं, करंट अफेयर हम इसको क्यों कह रहे हैं, एक और क्वालिटी है सब्जेक्ट की कि बहुत तेजी से चेंज होता है। हो सकता है जो चीजें मैं आज आपको पढ़ा रहा हूं आज से दस दिन बाद, एक महीने बाद, दो महीने बाद ये चीजें चेंज हो जाएं। हालांकि अच्छी बात क्या है कि अगर आप लगातार हमारे चैनल पर बने हो, सब्सक्राइब किया हुआ है, तो लगातार आपको वो चेंजेस पता चलते रहेंगे, क्योंकि मैं आपको उससे रिलेटेड वीडियो हमेशा प्रोवाइड कराता ही रहूंगा। बट स्टिल आपको हमेशा पता होना चाहिए। अभी मैं आगे एक वीडियो और बनाऊंगा करंट अफेयर को किस तरीके से तैयार करना है। कई बार कई स्टूडेंट्स हमसे पूछते हैं कि सर बाकी सारे सब्जेक्ट हमारे तैयार हो रहे हैं, करंट अफेयर एक ऐसे सेक्शन है जिसमें हमें कहीं से कुछ पता ही नहीं चल रहा है। तो मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, उस पर भी हम कभी बात करेंगे आगे, लेकिन मैंने कहा ना उसके लिए सिर्फ एक ही चीज जरूरी है, प्लीज सब्सक्राइब करिए चैनल, ठीक है। चलिए, तो home minister Shri Amit Shah ji, remember it, note it down. Okay, next आते हैं बच्चों हमारे फाइनेंस मिनिस्टर, हाँ, Shrimati Nirmala Sitharaman, just note it down, Nirmala Sitharaman, finance ministry, ठीक है, पैसे का सारा हिसाब किताब देखते हैं भाई। अच्छा, जो बच्चे पहली बार करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं, बिगनर्स हैं, उनके दिमाग में आएगा सर होम मिनिस्टर क्या काम करते हैं, तो याद रखिए हमारे देश की जो इंटरनल सिक्योरिटी है वो होम मिनिस्टर देखते हैं, ठीक है, राइट। जितनी भी कंट्री की टेरिटरी के अंदर की सिक्योरिटी का मेन काम जो है वो होम मिनिस्टर के अंडर में आता है। Finance minister as the name suggest, पैसे का हिसाब किताब, ठीक है, किसको कितना पैसा देना है, किसको कितना पैसा आना है। आपने सुना होगा कि भाई हर साल बजट आता है, कौन लोकसभा में पेश करता है? Finance minister. याद रखिए बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, who proposes the budget in the Lok Sabha every year, तो आपका आंसर क्या होगा? Finance minister. और करंट फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? श्रीमती निर्मला सीतारमन जी। ओके, आगे बढ़ते हैं। यस, नेक्स्ट हमारे हैं डिफेंस मिनिस्टर। अब जैसे मैंने आपको बताया कि जो इंटरनल अफेयर है, इंटरनल अफेयर्स, इंटरनल सिक्योरिटी, वो हमारी होम मिनिस्टर्स के हाथ में होती है, वो हमारे होम मिनिस्टर देखते हैं। बट जितनी भी हमारी एक्सटर्नल सिक्योरिटी है, या आप कह सकते हैं बॉर्डर्स, ठीक है, ये हमारा जो है वो हमारा डिफेंस मिनिस्टर के हाथ में होता है। और हमारे प्रेजेंट डिफेंस मिनिस्टर कौन है? Shri Rajnath Singh ji. Note it down प्यारे स्टूडेंट्स, ये है हमारा श्री राजनाथ सिंह जी।
श्री राजनाथ सिंह। तो ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर हो गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपके सामने है फॉरेन मिनिस्टर। इसमें एक चीज और बता दूं मैं बच्चों, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन जो आता है उसमें फॉरेन मिनिस्ट्री डायरेक्ट ना देके वहां होता है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, तो कई स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे मैंने कहा ना कि मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है जो बिगिनर्स हैं, जो बच्चे बिल्कुल बेसिक से सीखना चाहते हैं, एक एक पॉइंट उनको बताना। तो keep this thing in your mind, keep this thing remember कि जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उसी को हम कहते हैं एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर। तो ये याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। मैं आपको बहुत प्रैक्टिकल चीजें बताऊंगा अपने वीडियो में, और ज्यादातर जो बच्चों के डाउट्स आते हैं मेरे पास, राइट, OFFLINE क्लासेस से या दूसरे चैनल्स के थ्रू, तो वही डाउट्स मैं ये मान के चलता हूं कि जब एक स्टूडेंट का ये डाउट हो सकता है, यानी कि और स्टूडेंट का भी ये डाउट हो सकता है, है ना। तो क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स हमसे जुड़े हुए होंगे ऑनलाइन, आप देश के अलग-अलग कोने से बैठे होंगे, तो जिसका जैसा डाउट है उसको मुझे, अ, वहां पे सॉल्व करना पड़ेगा। तो याद रखिए फॉरेन मिनिस्टर को हम क्या कहते हैं, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर। और जो प्रेजेंटली हैं उनका नाम नोट कर लीजिए, मिस्टर श्री एस जयशंकर, एस जयशंकर, ठीक है। देख लीजिए एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री भी इसको कहते हैं, और जो प्रेजेंट हमारे मिनिस्टर हैं फॉरेन मिनिस्टर वो हैं श्री एस जयशंकर। तो विदेशी मामलों का मंत्रालय, हमारे जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं वो दूसरे देशों के साथ कैसे रहेंगे, अ, किस तरीके से हमें बर्ताव करना है, कैसे वो हमसे बर्ताव कर रहे हैं, ये सारे का सारा काम जो है वो फॉरेन मिनिस्ट्री के अंडर में आता है। पासपोर्ट, जो हम पासपोर्ट बनाते हैं ना, ठीक है, कहीं भी फॉरेन कंट्री जाना है हमें पासपोर्ट की जरूरत पड़ेगी, will carry a passport, yes definitely, वो foreign minister ministry of external affair के अंडर में ही आता है, वही मिनिस्ट्री हमें वो बना करके देती है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हमारे पास, और इनमें जो पांचवें सबसे इंपॉर्टेंट मिनिस्टर मैंने रखे हैं वो है रेलवेज। अभी आपने सुना होगा, बहुत नाम हाईलाइट हुआ है, एक बहुत ही दुखद घटना हमारे देश में हुई कुछ दिन पहले, राइट, एक रेल हादसा जो उड़ीसा में हुआ, तो वहां पर हमारे जो रेलवे मिनिस्टर थे काफी दिन तक वहां पर डटे रहे, काम किया, राइट। तो रेलवेज जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, डिपार्टमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है इंडियन गवर्नमेंट का, और रेलवे मिनिस्टर हमेशा से ही बहुत इंपॉर्टेंट रहे हैं। तो मिस्टर अश्विनी वैष्णव, या हम लिखेंगे Shri Ashwini Vaishnaw is our railway minister. चलिए बच्चों, तो पांच कदम हमने कंप्लीट किया, इसको याद रखेंगे आप पांच कदम से कि पांच फिंगर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, home, finance, defence, foreign, railways. एक बार फिर से रिवाइज करते हैं, home minister Shri Amit Shah ji, finance minister Shrimati Nirmala Sitharaman, defence minister Shri Rajnath Singh ji, foreign minister Shri Jaishankar Singh, Jaishankar ji, और railways minister of railways Shri Ashwini Vaishnaw. तो ये पांच कदम हम कंप्लीट करते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट डेजिग्नेशन, इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो। इसके बाद आगे के इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो हम डिस्कस करते हैं, आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, here it is. So तैयार हो जाइए फिर से, कॉपी पेन आपके हाथ में होना चाहिए, remember it. Okay, other important portfolio, yes, road and transport minister, सड़कें कौन बना के देता है भाई? आजकल इंडिया की बहुत बात हो रही है इंटरनेशनल लेवल पर, बहुत अच्छी अच्छी सड़कें, हाईवेज, सुपर हाईवेज कॉन्सेप्ट हमें देखने को मिल रहा है, राइट। तो इसका क्रेडिट किसको जाता है? Shri Nitin Gadkari ji, road and transport minister. और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मंत्रालय इनके पास है, इंफ्रास्ट्रक्चर की लाइफलाइन कहा जाता है रोड एंड ट्रांसपोर्ट, जिसको श्री नितिन गडकरी जी बहुत अच्छे से संभाल रहे हैं। चलिए, minister of Panchayati Raj and rural development, yes, rural development बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हमारे देश का, क्योंकि हमें पता है कि भाई इंडिया में, India is called the country of villages, तो रूरल डेवलपमेंट होना अपने आप में इंपॉर्टेंट चीज है। श्री गिरिराज सिंह जी को ये कार्यभार सौंपा गया है। तो our minister of Panchayati Raj and rural development is Shri Giriraj Singh ji, right. चलिए, third one is minister of Jal Shakti. इसके बारे में मैं आपको बता दूं बच्चों, ये एक बहुत नया मंत्रालय है। एक्चुअली पहले होता था वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री होती थी, है ना। मोदी गवर्नमेंट ने इनका नाम चेंज किया और इसको मिनिस्टर ऑफ जल शक्ति बना दिया, एक नए नाम से नए रूप में इनको इंट्रोड्यूस किया। तो इसके जो सबसे पहले जो मिनिस्टर बने हैं वो हैं Shri Gajendra Singh Shekhawat ji. Okay, so note it down, minister of Jal Shakti, पानी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स है हमारे लिए, ठीक है, उसको संभालने का, उसमें अच्छा काम करने का कार्यभार, रेस्पॉन्सिबिलिटी किसको दिया मोदी जी ने? श्री गजेंद्र सिंह शेखावत जी को। आगे बढ़ते हैं। Okay, minister of parliamentary affairs, coal mines, Shri Pralhad Joshi ji, note कर लीजिए इसको, ministry of parliamentary affairs. Okay, yes, ministry of parliamentary affairs, coal and mines, Shri Pralhad Joshi ji. Parliamentary affairs, देखिए कोल, कोयला और माइंस जो खदानें होती हैं, मिनरल्स वगैरह निकलते हैं, ये सारी जिम्मेदारी इनके ऊपर है। पार्लियामेंट्री अफेयर्स, कई बार कई स्टूडेंट कहते हैं सर पार्लियामेंट्री अफेयर्स का मतलब नहीं समझ में आया, क्या होता है? तो देखिए पार्लियामेंट्री अफेयर्स का मतलब है बच्चों कि जब पार्लियामेंट के सेशंस चल रहे होते हैं तो बहुत सारा काम एक रूलिंग पार्टी की तरफ से जो मिनिस्टर देखते हैं, कैसे रूलिंग पार्टी को प्रेजेंट करना है, क्या क्या फंक्शनिंग होगी, कैसे क्या क्या क्वेश्चंस रेज करने हैं या क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं, ठीक है, ये पूरा का पूरा मैनेजमेंट जो है वो एक तरीके से रूलिंग पार्टी की तरफ से एक मिनिस्टर देखते हैं, जिसको कहते हैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर। तो अगर नटशेल शॉर्ट में मैं आपको बताऊं तो कहने का मतलब यह है कि पार्लियामेंट की व्यवस्था को रूलिंग पार्टी की तरफ से चेक करते हैं, कंट्रोल करते हैं, उसको हम कहते हैं minister of parliamentary affairs, coal and mines, Shri Pralhad Joshi ji. Okay, next बढ़ते हैं बच्चों, minister of law and justice. Yes, ये बहुत बड़ी अपडेट है, नोट कर लीजिए क्योंकि रिसेंटली ये चेंज हुए हैं। अर्लियर Shri Kiren Rijiju was the law and minister of justice, but अभी ये, अ, PRIME MINISTER ने, अ, फैसला लिया है और इनको चेंज किया है। अब क्योंकि ये सबसे न्यूली मिनिस्टर हैं इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, हो सकता है आने वाले एग्जाम्स में आपको मिले, बहुत सारे एग्जाम्स जो भी आप दोगे, ठीक है। तो minister of law and justice Shri Arjun Ram Meghwal, इनको जरूर से नोट कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। श्री अर्जुन राम मेघवाल, ठीक है, minister of law and justice. आगे बढ़ते हैं, minister of housing and urban affair and petroleum and natural gas. Okay, पहले हमने पढ़ा था रूरल डेवलपमेंट, अब हम पढ़ रहे हैं urban affairs, urban development minister and petroleum and natural gas. Crude oil आपकी मेरी सबकी जिंदगी से जुड़ा हुआ एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, पेट्रोल, नेचुरल गैस, राइट। तो इसको कॉल, कौन डील करते हैं? श्री हरदीप सिंह पुरी जी, बहुत ही फेमस एक ब्यूरोक्रेटिक रहे हैं ये। उसके बाद ये सीधा जो है वो पॉलिटिकल पर्सन बने और उसके बाद उनको बड़ी-बड़ी जिम्मेदारियां जो है वो गवर्नमेंट में दी गई हैं। फिलहाल Shri Hardeep Singh Puri ji housing and urban affairs ministry में वर्क कर रहे हैं, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाल रहे हैं। Okay, minister of AYUSH. So dear students, AYUSH ये एक ऐसी चीज है जैसे हम मेडिसिन की बहुत सारी, अ, एक सबसे फेमस पद्धति को, अ, जानते हैं जिसे हम एलोपैथ कहते हैं, अंग्रेजी दवाइयां। लेकिन उसके अलावा हमारे देश में AYUSH, A Y stands for Ayurveda, U stands for Unani, S stands for Siddha and H stands for homeopathy. तो इन, अ, चारों जो पद्धतियां हैं पुरानी, उनको मिला के एक डिपार्टमेंट बना दिया गया है जिसको हम आयुष कहते हैं। A Y Ayurveda, U Unani, S Siddha and H homeopathy, ठीक है। पोर्ट, शिपिंग एंड वाटरवेज, इन दोनों मिनिस्ट्री की जिम्मेदारी दी गई है श्री सर्बानंद सोनोवाल, ठीक है, एक काफी अच्छे हैवीवेट मिनिस्टर हैं नॉर्थ ईस्ट के। हाँ, एक चीज और बड़ी इंपॉर्टेंट ध्यान आई, मैं बता देता हूं आपको, फिर मैं भूल जाऊंगा। इंपॉर्टेंट चीज ये है बच्चों कि एक आगे की वीडियो में जब हम सारी कैबिनेट को अच्छे से नाम याद कर लेंगे, पढ़ लेंगे, उसके बाद एक वीडियो मैं ये भी बनाऊंगा कि कौन से मिनिस्टर किस स्टेट से आते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसी से आते हैं। रीजन बता रहा हूं मैं आपको क्योंकि, अ, काफी एग्जाम्स में अब स्टेट, अ, उन मिनिस्टर्स के नाम और पोर्टफोलियो देके पूछा जाता है कि भाई ही कम्स फ्रॉम, ठीक है। तो इसके बाद हम वो भी डिस्कस करेंगे आगे। चलिए, Shri Sarbananda Sonowal, minister of AYUSH, ports, shipping and waterways में ये काम करते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए भाई, बहुत सारे मिनिस्टर इनके पास हैं, काफी हैवीवेट मिनिस्टर हैं। श्री पीयूष गोयल जी फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं, राइट, एक बहुत ही फेमस, अ, कैबिनेट मिनिस्टर हैं अभी, अ, मोदी जी की गवर्नमेंट के। तो Shri Piyush Goyal ji minister of textile, कपड़ा मंत्रालय जिसको हम कहते हैं, commerce and industry, consumer affairs, food and public distribution. Public distribution का मतलब यहाँ पर यह है बच्चों, जिसे हम पीडीएस सिस्टम भी कहते हैं, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिसके थ्रू राशन शॉप्स पर राशन का सामान, गेहूं, चावल और दूसरी जरूरत के अनाज या चीजें जो हैं वो, अ, खासतौर से बीपीएल फैमिलीज, गरीबों के लिए जाती हैं, ठीक है। तो ये तीनों मंत्रालय जो हैं वो श्री पीयूष गोयल जी संभाल रहे हैं, इनके अंडर में ही आते हैं। चलिए।
आगे बढ़ते हैं। Yes, ninth is minister of tribal affairs, आदिवासी, ट्राइबल नोट कर लीजिएगा, आदिवासी, ठीक है, हाँ जी, क्योंकि हमारा देश एक बहुत महान देश है और आदिवासियों की एक बहुत बड़ी भूमिका है। चाहे हम इंडियन रिवोल्यूशनरी फाइट की बात कर लें या चाहे हम कभी भी कितने भी प्राचीन इतिहास की बात कर लें, आदिवासी एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहे हैं इस देश का। तो गवर्नमेंट ने एक पर्टिकुलरली मिनिस्ट्री उनके लिए बनाई गई है, उनके डेवलपमेंट के लिए बनाई है, minister of tribal affairs Shri Arjun Munda ji, ठीक है, झारखंड से आते हैं, बहुत फेमस, अ, लीडर रहे हैं बीजेपी के। चलिए आगे आते हैं, minister of civil aviation. Civil aviation जानते हैं, जहाज, यस, ठीक है, आप उड़न तश्ती में बैठ के जाते हैं, ये सारा काम श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी देखते हैं, राइट। और उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री इनके पास है, minister of steel. Minister of steel भी जो हैं वो हमारे ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हैं। तो आज की इस क्लास में बहुत छोटे छोटे यूनिट में मैं आपको पढ़ा रहा हूं, सो that क्योंकि आपके पास और सब्जेक्ट पढ़ने के लिए भी टाइम बचना चाहिए, राइट। लेकिन इन्हीं छोटे छोटे स्टेप्स में करंट अफेयर आपको तैयार करना है। मैं फिर से बोल रहा हूं students, current affair is not a subject कि आप एक ही बार में सारा तैयार कर लेंगे, ठीक है। छोटे छोटे यूनिट में पर डे आप उसको शुरू में पंद्रह मिनट दीजिए, फिर बीस मिनट, फिर पच्चीस minute, then half an hour. Develop your interest, और जैसे जैसे आपका इंटरेस्ट डेवलप होता जाएगा चीजें अपने आप बेहतर होती चली जाएंगी, ठीक है। और एज अ टीचर मैं हमेशा कोशिश करूंगा कि इसी तरीके के वीडियोस, इसी तरीके के फैक्ट्स और बहुत सारी चीजें लगातार आपको अपडेट करता रहूं। और एक इंपॉर्टेंट बात प्यारे बच्चों कि हर थर्सडे और सैटरडे रात को साढ़े नौ बजे आप हमारी अपडेटेड वीडियोस देख सकते हैं, न्यू वीडियोस देख सकते हैं जो कि हमारे चैनल पर अपलोड की जाएंगी। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना होगा, आपको एक छोटा सा काम करना होगा कि प्लीज सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल AFTER SCHOOL CUET को, ठीक है। जाइए लोगो देखिए और बेल आइकन दबा के सब्सक्राइब कीजिए। जितना ये होगा शेयर कीजिए, आप हमारी मदद करेंगे तो शायद हमें मोटिवेशन मिलेगा आपके मदद करने के लिए। और, और जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि current affair makes you aware, aware रहिए, सीखिए। और इसके अलावा बाकी आपके कोई भी सजेशंस हैं, आपकी कोई भी डिमांड है, पर्टिकुलरली आप किसी टॉपिक पे क्लास करना चाहते हो, आप प्लीज कमेंट बॉक्स में हमें डालिए, ठीक है। जैसे जैसे, अ, वो डिमांड आएगी हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी उस पर्टिकुलर टॉपिक पे हम वो क्लास आपको प्रोवाइड करा सके, क्योंकि अल्टीमेटली हम सब आपके लिए तो कर रहे हैं ना, तो आपका सेटिस्फैक्शन हमारा सेटिस्फैक्शन। ओके बच्चों, इसी के साथ आज की क्लास को मैं यहीं पर विराम देता हूं, यहीं पर रोकता हूं। और प्लीज फिर से मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं, सब्सक्राइब कीजिए और अपडेटेड रहिए। Thank you very much, have a nice day.